नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका श्वेता क्लासेस में। बच्चों BPSC TRE 2.0 शिक्षक भर्ती को लेकर के हाल ही में कुछ नई चीज़ें निकल करके सामने आई हैं, जैसे कि आपको सिलेबस में बड़ा बदलाव देखने को मिल रहा है, ठीक है। जो आपका सिलेबस है उसको हाल ही में सरकार ने बदल दिया है, आपका जो फॉर्मेट है उसको बदल दिया है। पी पी आर टी आवेदन को लेकर के भी कुछ बातें सामने आई हैं, उनको अभी हम लोग डिस्कस कर लेंगे। साथ ही आपका रजिस्ट्रेशन और शुल्क की जो अंतिम तिथि है उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। तब तक यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाला कोई भी अपडेट आपसे मिस ना होने पाए। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं रजिस्ट्रेशन और शुल्क जमा करने की अंतिम तारीख आज यानी कि 25 जो है वो आपकी अंतिम तारीख है। देखिए हम लोग प्राथमिक प्राथमिक की परीक्षा में शामिल होने के लिए निबंधन निःशुल्क आवेदन के लिए लिंक 25 तक, यानी कि जो बच्चे पीआरटी में शामिल होंगे उनके लिए जो तारीख है वो 25 तक है। लेकिन जो बच्चे सिक्स टू एट्थ वाले हैं, जो बच्चे पीआरटी के नहीं हैं, जो बच्चे प्राथमिक शिक्षा भर्ती के नहीं हैं, उनके लिए जो आखिरी तारीख है वो है आज की, यानी कि 17 नवंबर, ठीक है। बिहार लोक सेवा आयोग के द्वितीय अध्यापक नियुक्ति परीक्षा में शामिल होने के लिए रजिस्ट्रेशन और शुल्क जमा करने के शुक्रवार को अंतिम तारीख तिथि है, शुक्रवार यानी कि आज, ठीक है। संयुक्त सचिव परीक्षक नियंत्रण सत्यप्रकाश शर्मा ने बताया है कि कक्षा एक से पाँच तक को छोड़कर, ठीक है, आप लोगों को भले क्लियर ना दिख रहा हो, मैंने लेकिन ये पहले से पढ़ रखा है तो इसलिए मुझे पता है यहाँ पर क्या लिखा है। तो कक्षा एक से पाँच तक के बच्चों को छोड़ करके जो विज्ञापन संख्या सत्ताईस बट्टे दो हज़ार तेईस के तहत सभी श्रेणी की परीक्षाओं में शामिल होने के लिए निबंधन व भुगतान के लिए जो शुल्क जमा करने की तिथि है वह आज लास्ट तारीख है, ठीक है। और पीआरटी के बच्चों के लिए 25 नवंबर तक आखिरी तारीख रहेगी। चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं जो डेढ़ लाख शिक्षक लाख शिक्षक पदों के लिए रजिस्ट्रेशन है उसकी बात कर लेते हैं। तो देखिए उसका भी सेम है, प्राथमिक के लिए 25 तक आपके जो रजिस्ट्रेशन और शुल्क है वो आवेदन स्वीकार किए जाएंगे, लेकिन मध्य माध्यमिक और उच्च माध्यमिक के लिए आज जो है वो आपकी अंतिम तिथि है। यहाँ पर भी सेम चीज़ सत्यप्रकाश शर्मा जी ने बताई है कि जो आपकी तारीख है, जो सिक्स से एट्थ वाले, नाइन से टेंथ वाले, इलेवन से ट्वेल्थ वाले बच्चे हैं उनके लिए रजिस्ट्रेशन की आज अंतिम तारीख है। बाकी बच्चों के लिए जो प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बच्चे हैं उनके लिए 25 तारीख लास्ट होगी और उनके फॉर्म 16 नवंबर से भरना स्टार्ट हो गए हैं। जिन बच्चों ने सिक्स टू एट्थ वाले और उससे ऊपर के भी फॉर्म भरे हैं, साथ ही साथ वो प्राथमिक के भी भरना चाहते हैं, तो उनको बता दें कि जब आप अपना फॉर्म भरेंगे तो आपको कुछ इस तरीके से दिखा हुआ लिखा हुआ मिलेगा, ठीक है। You have completed your application process. अब उसी के नीचे आपको मिलेगा register for one two five, ठीक है, register for class one two five, यानी कि अब अगर यदि आप प्राथमिक शिक्षक भर्ती में फॉर्म भरना चाहते हैं तो आपको जस्ट आपने जहाँ पे अपना फॉर्म कंप्लीट किया है उसी के नीचे आपको ये चीज़ लिखी हुई मिल जाएगी। फॉर्म भरने में हड़बड़ी बिल्कुल नहीं करनी है, बहुत ही शालीनता से, बहुत ही सोच समझ करके फॉर्म की एक एक डिटेल को फिल करना है, ठीक है।
अब हम लोग सिलेबस की बात कर लेते हैं। तो बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा ये चीज़ दस तारीख को प्रकाशित विज्ञापन के चयन प्रक्रिया में संशोधन किया गया। दस तारीख को जो भी आपका ये सूचना थी वो प्रकाशित की गई थी, उसमें आप संशोधन कर दिया गया है। संशोधन कैसा किया गया है? संशोधन ऐसा किया गया है कि जो अब आपके परीक्षा के अंतर्गत कक्षा एक से पाँच तक विद्यालय अध्यापक के लिए, ठीक है, एक से पाँच वाले सुनेंगे ध्यान से। पहले जो आपके पेपर होते थे वो एक दिन सामान्य का होता था और एक दिन यानी कि एक दिन आपका जीएस का होता था और एक दिन आपका लैंग्वेज का हो जाता था, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, ठीक है। अब सरकार, ये जो बोर्ड है, चेयरमैन है, उन्होंने ये बात कह दी कि आपका जो परीक्षा है, आपका जो पेपर है वो एक ही दिन में कंडक्ट कराया जाएगा। तो अब आपका भाषा और सामान्य अध्ययन का जो पेपर है वो एक ही दिन में हो जाएगा। आपके प्रश्नों की संख्या जो है वो 150 रहने वाली है। आपके प्रश्नों की संख्या 150 रहने वाली है और कुल अंक जो है वो 150 हैं, ठीक है। ये पत्र जो है वो दो भाग में डिवाइड होगा, भाग एक और भाग दो, यानी कि पार्ट वन और पार्ट टू। पार्ट वन जो रहेगा वो आपका वो लैंग्वेज का रहेगा, जिसमें हिंदी, इंग्लिश, उर्दू, बांग्ला भाषा का व्यवहारिक ज्ञान इस भाग के अंतर्गत कम से कम तीस प्रतिशत अंक जो है वो आपको अनिवार्य है। थर्टी परसेंट, थर्टी परसेंट की अगर हम लोग बात कर लें तो मतलब ये है कि आपको नौ नंबर लेके आने। अगर आप नौ नंबर नहीं लेकर के आते हैं तो आप ये मान के चलिए कि आप पेपर वन में ही आउट हो जाएंगे, ठीक है। और बहुत ज़्यादा कोई नंबर भी नहीं लाने हैं, आपको नौ नंबर लेकर के आने हैं। सामान्य अध्ययन के लिए अगर हम लोग बात कर लें तो प्राथमिक गणित, मानसिक क्षमता परीक्षण, सामान्य जागरूकता, सामान्य विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, ठीक है, राष्ट्रीय आंदोलन, भूगोल, पर्यावरण, ये सब शामिल है। साथ ही साथ आपको एस सी आर टी और एन सी आर टी के क्वेश्चंस बहुत ही ज़्यादा मात्रा में देखने को मिलेंगे। तो एस सी आर टी और एन सी आर टी को तो आप ट्वेल्थ तक का पढ़ के जाना, ठीक है, आप ट्वेल्थ तक का इसको पढ़ करके जाना। और लिखित परीक्षा वस्तुनिष्ठ एवं बहुविकल्पी यानी कि एम सी यू पे आधारित होगी, निगेटिव मार्किंग नहीं होगी, ठीक है। यहाँ पे उन्होंने इस चीज़ को साफ कर दिया है। अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति कल्याण विभाग के अंतर्गत कक्षा एक से पाँच तक के विद्यालय अध्यापक के लिए सेम चीज़ है वही, ठीक है। पहला भाग एक जो है वो आपका तीस नंबर का, भाग दो जो है वो आपका एक सौ बीस नंबर का, कुल अंक आपके एक सौ पचास रहेंगे। ढाई घंटे का आपको समय रहेगा, आपके वही सब्जेक्ट्स रहेंगे, निगेटिव मार्किंग नहीं होगी। तो ये था जो हमारा ये पूरा सिलेबस था, आप देख सकते हैं, ठीक है। और सीटेट को लेकर के अभी सरकार ने ऐसा कुछ नहीं कहा है कि वो शामिल करेंगे कि नहीं करेंगे। मुझे तो नहीं लगता है कि अब वो शामिल करेंगे, क्योंकि अब तो आपकी परीक्षा की तारीख भी बहुत नज़दीक है। दिसंबर में उन्होंने आपकी परीक्षा की तारीख भी घोषित कर दी है। साथ ही साथ सीटेट की परीक्षा की जो तारीख है वो भी जनवरी में अनाउंस हो चुकी है। तो चलिए फिर ठीक है, देखते हैं। ये थी आज की आपकी जानकारी। साथ ही अगर आप चैनल पर नए हैं, आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जिन बच्चों के पास आपके रिलेटिव्स में, आपकी जानकारी में जो बच्चे भी बीपीएससी का पेपर देने जा रहे हैं, उन तक इस वीडियो को शेयर करें ताकि जो सिलेबस में बदलाव हुए हैं वह उन तक पहुंच सके। साथ ही साथ यदि वीडियो से रिलेटेड कोई भी फीडबैक, कोई भी कमेंट, कोई भी आपका अपना मत हो, उसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।